हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको पंजाबी स्टाइल सरसों का साग और makki ki roti बनाने का एकदम परफेक्ट और आसान तरीका बताने वाला हूं। इस तरह से आप सरसों का साग बनाएंगे ना, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा और आज के बाद आप ऐसी फूली फूली मक्की की रोटियां भी घर पे ईजिली बना पाएंगे। अगर आप सीखना चाहते हैं इतना टेस्टी सरसों का साग और ऐसी नरम मुलायम makki ki roti घर पे कैसे बनाएं, वीडियो को अपने बिना स्किप के लास्ट से जरूर देखना है। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने 2 गुच्छी सरसों की ली है। मार्केट में अलग अलग तरीके का साग बनाने की सरसों मिलती है। एक पत्तेदार होती है, उसका पत्तों का ही साग बनता है। अब जो पंजाब में सरसों का साग बनाया जाता है वो डंठल का बनाया जाता है ज़्यादातर। ये देखिए, अगर आप पंजाबी तरीके से परफेक्ट साग बनाना चाहते हैं तो आपने ना डंठल वाली सरसों का यूज़ करना है। पंजाब में ज़्यादातर डंठल वाली सरसों का ही यूज़ किया जाता है साग बनाने के लिए। ये देखिए, ऐसे डंठल होने चाहिए। इसके बाद जो पत्ते हैं उनको आपने अलग कर देना है और जो डंठल होते हैं ना इनको आपने अलग कर देना है। अब ये जो डंठल होते हैं ना इनमें रेशे होते हैं, केवल ये हार्ड होते हैं, तो इनको आपने इस तरह से देखिए अलग अलग कर लेना है। इनका जो बाहर का रेशा है ना उसको निकाल देना है। अगर ये डंठल सॉफ्ट हैं तो आप इनको इसी तरह से काट सकते हैं, अच्छे से गल जाते हैं। बट अगर आपको लगता है बाहर से इनका रेशा मोटा हो रखा है तो आपने इस रेशे को इस तरह से निकाल देना है। तो ये देखिए, इस तरह से आपने साग के जो डंठल हैं उनको छील लेना है, जो रेशे हैं इनको आप हटा दीजिएगा। अब इसके बाद जो डंठल है इनको आप काट लीजिए। ज़्यादातर ना पंजाब में सरसों के पत्तों का यूज़ कम किया जाता है और इन डंठलों से ही साग बना के तैयार किया जाता है। तो जितना बारीक आप डंठल को काट सकते हैं उतना बारीक आप डंठल को ना काट लीजिएगा। देखिए इस तरह से आपने इनकी कटिंग कर लेनी है। इसके साथ में आपको ना यहाँ पे बथुआ भी चाहिए होगा। तो यहाँ पे 2 गुच्छी मैंने बथुआ की ली है। तो बथुआ को अच्छी तरह से धोना है क्योंकि इसमें ना रेत वगैरह ज़्यादा रहती है। अच्छे से धो के आप इसकी ना कटिंग कर लीजिए। बथुआ को भी जितना बारीक आप काट सकते हैं उतना बारीक आपने इसको काट लेना है। इसके बाद जो पत्ते हैं तो एक गुच्छी के जो पत्ते हैं उनका यूज़ मैं नहीं कर रहा हूँ, जो दूसरी गुच्छी के पत्ते हैं ना सिर्फ उन्हीं का हम यूज़ करेंगे। पत्तों से साग ना केवल कड़वा हो जाता है। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने सरसों के जो पत्ते हैं उनको भी काट लिया है, डंठल को मैंने अलग से रख लिया है। देखिए डंठल कितने सारे रखे हैं। तो आपने भी पत्ते कम और डंठल ज़्यादा यूज़ करने हैं यहाँ पे साग बनाने के लिए, ठीक है। और इसके बाद ना साग में यहाँ पे पालक, मेथी और सोया साग का यूज़ भी किया जाता है। तो एक गुच्छी मैंने मेथी की ली है, सोया साग का यूज़ करेंगे साथ में, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इससे। और एक गुच्छी मैंने यहाँ पे पालक की ली है। तो इनको भी आपने ना अच्छी तरह से धो लेना है। ये देखिए मेथी और सोया साग को मैंने अलग से धो लिया है और सोया साग को भी आपने बारीक काट लेना है। और एक बात, मेथी का यूज़ थोड़ा सा कम कीजिएगा, नहीं तो साग में केवल ना कड़वा टेस्ट आ जाता है। बट मेथी काफ़ी हेल्दी होती है तो मेथी आपने ज़रूर डालनी है इसमें। तो ये देखिए मेथी और सोया साग को भी यहाँ पे मैंने ना फाइन चॉप कर लिया है। तो यहाँ पे सारी सब्जियों की कटिंग हो चुकी है। पालक को आपने ना साथ में नहीं डालना है, थोड़ा सा लहसुन, अदरक और हरी मिर्च भी डालनी है। तो कम से कम 15 कलियाँ आपने लहसुन की मिक्सी ग्राइंडर जार में डाल देनी है। इसके साथ में एक टुकड़ा आप अदरक का ऐड कीजिए और 4 से 5 आपने इसमें ना हरी मिर्च ऐड करनी है साग को तीखा करने के लिए। या तो आप इनको चॉप कर लीजिए या फिर इनको दरदरा सा ना पीस लीजिए, कूट के भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से दरदरा सा पेस्ट बनाना है, फाइन पेस्ट नहीं बनाना है।
अब यहाँ मैंने प्रेशर कुकर लिया है। पंजाब में तो हांडी में बनाया जाता है, काफ़ी टाइम तक उसको पकाया जाता है, बट यहाँ पे कुकर में बनाएंगे तो बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए डंठल और साग यहाँ मैंने डाल दिया है, साथ में अदरक लहसुन और मिर्च भी डाल दिया है। एक गिलास आपने ना पानी का ऐड करना है, ज़्यादा पानी डालना है। ऊपर थोड़ी देर ना ढक्कन लगा दीजिए। 2 से 3 मिनट तक पकाएंगे, साग ना थोड़ा सा गल जाता है और पत्तेदार सब्जियों के नीचे बैठ जाती हैं। इसके बाद आपने इसमें मेथी बाथू भी ऐड कर देना है, साथ में जो बचा हुआ साग था वो भी इसमें आपने ऐड कर देना है। 1 चम्मच आप इसमें ना नमक ऐड कर दीजिए। गैस की फ्लेम आपने हाई रखनी है। पलटे से आपने साग को थोड़ा सा दबा देना है। जैसे आप साग को ना 2 से 3 मिनट तक पकाएंगे, साग कुकर में आराम से यहाँ पे आ जाएगा। ये देखिए, इसके बाद आपने ऊपर से कवर करना है। इसको आपने ना एक विसल आने के बाद 20 मिनट तक ना लो फ्लेम में पकने देना है। इतनी देर में आपका जो साग है ना अच्छी तरह से गल जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा। और स्टीम नहीं निकालनी है, अपने आप स्टीम जब खत्म हो जाएगी कुकर का ढक्कन खोलिए। ये देखिए साग जो है बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है, डंठल भी पूरी तरह से यहाँ पे गल चुके हैं। अब जब साग आप पकाते हैं ना ये पानी छोड़ता है, तो इसके बाद आपने क्या करना है, इसमें जो एक्स्ट्रा पानी आपको दिख रहा है ना इसको निकाल लीजिए। इसको आपने फेंकना नहीं है। जब हम साग को घोटेंगे साग ना थिक हो जाता है, तो आप इस पानी का यूज़ कीजिएगा। तो देखिए आधा पानी मैंने निकाल लिया। इसके बाद आपको घोटना चाहिए होगा, मार्केट में इजीली मिल जाता है, अगर ना मिले आप लैडल से भी घोट सकते हैं। तो अच्छे से देखिए साग को घोटना शुरू कर दीजिए। जैसे आप साग को घोटेंगे ना ये डंठल है पूरी तरह से ना इसमें मिक्स हो जाएंगे, इनकी प्यूरी बन जाएगी। थोड़ी देर घोटने के बाद आपने इसमें ना मक्की का आटा ऐड करना है, इससे अच्छी थिकनेस आएगी और टेस्ट भी अच्छा आता है। आप मक्की का आटा ना मिले अगर आपको तो इसमें बेसन का यूज़ भी कर सकते हैं। तो 1 कप मैंने मक्की का आटा लिया है, थोड़ा थोड़ा करके इसमें ऐड करेंगे और थोड़ा थोड़ा मक्की का आटा डालने के बाद इसको ना अच्छी तरह से मिक्स करते जाइए। अगर आप ज़्यादा एक ही बार में पूरी क्वान्टिटी में मक्की का आटा डाल देंगे तो इसके ना केवल लम्स बन जाते हैं। तो ये देखिए थोड़ा सा मक्की का आटा ऐड कीजिए, फिर इसको घोटिए, फिर जो बचा हुआ मक्की का आटा है वो भी देखिए मैंने इसमें ऐड कर दिया है और इसको भी अच्छी तरह से साग के साथ मिक्स कर लेते हैं। और एक बार जब आपने ना साग को बॉईल करना है उसके साथ साथ में मक्की का आटा ऐड करके इसको घोट लेना है। अगर आप इसको ठंडा कर देंगे जो डंठ लेना पूरी तरह से इसमें मिक्स नहीं हो पाते हैं, गल नहीं पाते हैं। तो ओके देखिए कम से कम आपको ना 8 से 10 मिनट तक इसको घोटना पड़ेगा, तभी आपका जो साग है अच्छी तरह से यहाँ पे मिक्स हो पाएगा। और जो बचा हुआ पानी था, जो मैंने पानी निकाल के रखा था ना, वो आपने इसमें ऐड कर देना है। अच्छी तरह से उस पानी को मिक्स कर लेना है और एक्स्ट्रा पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है। और पानी डालने के बाद इसको घोट लीजिए। अब मैंने पानी क्यों निकाला था, अगर आप इसको पतले में घोटते, मक्की का आटा डालते तो उसमें ना लम्स बन जाते, बट आप इसको थिक करके घोटेंगे ना तो इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं बनेंगे। अब मैंने पालक रखा था तो पालक को आपने ना बॉयल करके इसमें प्यूरी बना के डालना है। इससे क्या होगा, एक अच्छा कलर आएगा आपके साग में। वैसे तो पालक को भी साथ में ही डाल देते हैं, बट हम लोग यहाँ पे अच्छा कलर लाने के लिए ना पालक को अलग से बॉयल करते हैं और उसको ना पीस के डालते हैं। अब आपने जब मक्की का आटा डालना है उसका 10 मिनट जब घोटेंगे ना तो गैस की फ्लेम आपने चालू रखनी है, बंद नहीं करनी है, ठीक है। अब ये देखिए पालक मैंने अलग से बचा के रखा था, इसको मैंने अच्छी तरह से धो लिया है और इसको आपने थोड़ा मोटा मोटा काटना है। ये देखिए 3 से 4 इसमें डिवाइड कर दिया मैंने पालक को काट के।
अब इसको आपने ना बॉईल करना है, तो पानी को उबाल लीजिए। उबलते हुए पानी में आपने पालक डालना है और गैस की फ्लेम आप ना हाई कर दीजिए और पानी के साथ पालक को इस तरह से देखिए मिक्स कर लीजिए। ज़्यादा देर नहीं पकाना है पालक को। जैसे इसमें हाई फ्लेम में एक बॉयल आ जाएगा, गैस की फ्लेम आपने बंद कर देनी है। जल्दी से आपने इसको छान लेना है और छानने के बाद आपने इसको जल्दी से ठंडा कर लेना है ताकि इसका जो कलर है वो डार्क ना हो। तो कि देखिए पालक एकदम मैंने ग्रीन रखा है यहाँ पे। इसके बाद आप इसको ना ग्राइंड कर लीजिए, पानी की यूज़ नहीं करना इसको ग्राइंड करने के लिए। और इसको ना इसमें जितना पानी होता है उसी से पिस जाता है। तो ये देखिए पालक की मैंने प्यूरी बना ली है। अब तड़का बनाने के लिए आपको 4 प्याज, 2 टुकड़े अदरक, साथ में 4 से 5 हरी मिर्ची और काफ़ी सारा लहसुन चाहिए होगा। अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और प्याज को आपने ना बारीक काट लेना है, देखिए इस तरह से। अब यहाँ मैंने स्टेनलेस स्टील की कढ़ाई ली है, 3 से 4 बड़े चम्मच उसमें ऑयल ऐड करेंगे। जैसे ऑयल गर्म हो जाएगा 2 से 3 आपने ना साबुत मिर्च ऐड करनी है तोड़ के, और 2 छोटे चम्मच आप इसमें कूटा हुआ साबुत धनिया ऐड कीजिए। साबुत धनिया से अच्छा फ्लेवर आएगा। जैसे धनिया थोड़ा सा यहाँ पे चटकना शुरू हो जाएगा, इसके बाद आपने इसमें बारीक कटा हुआ ना लहसुन ऐड कर देना है। गैस की फ्लेम आपने मीडियम रखनी है। थोड़ी देर लहसुन को मीडियम फ्लेम में पका लीजिए और थोड़ी सी आप इसमें ना हींग भी ऐड कीजिएगा, काफ़ी अच्छा फ्लेवर आएगा हींग से। और ये देखिए लहसुन को ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना आपने यहाँ पे। जैसे लहसुन थोड़ा सा पक जाएगा इसके बाद आपने इसमें ना बारीक कटा हुआ प्याज भी ऐड कर देना है। तो जब तक प्याज पकेगा लहसुन भी अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन हो जाता है। अब गैस की फ्लेम आपने ना हाई कर देनी है। प्याज को आपने तब तक पकाना है जब तक प्याज का कलर जो है लाइट गोल्डन ब्राउन होने यहाँ पे शुरू ना हो जाए। तो देखिए प्याज यहाँ सॉफ्ट हो चुका है। इसके बाद आपने इसमें ना अदरक ऐड करना है, बट पूरा अदरक का यूज़ नहीं किया है क्योंकि हमने पहले भी अदरक का यूज़ किया था, तो थोड़ा ही अदरक डालना है। साथ में आपने बारीक कटी हरी मिर्च भी डाल देनी है। हरी मिर्च और अदरक को भी प्याज के साथ अच्छी तरह से पका लीजिए। जब प्याज का कलर यहाँ पे लाइट गोल्डन ब्राउन होना शुरू हो जाएगा तो ऑयल का यूज़ हमने थोड़ा सा ज़्यादा किया था, वो क्यों किया था ताकि तड़का जल्दी पक जाए। तो इसमें से आपने ना आधे से ज़्यादा ऑयल जो है उसको निकाल लेना है, क्योंकि हेल्दी डिश बना रहे हैं तो इतना सारा ऑयल डालेंगे तो वो थोड़ा सा अनहेल्दी हो जाएगा। तो देखिए सारे का सारा ऑयल जो है मैंने निकाल लिया है, थोड़ा सा ऑयल छोड़ा है मैंने तड़के में। अब प्याज हमारा अच्छी तरह से पक चुका है। थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर ऐड करना आपने इसमें, और इनको भी अच्छी तरह से प्याज के साथ मिक्स कर लीजिए। गैस की फ्लेम मैंने यहाँ पे ना मीडियम टू लो कर दिया, ठीक है। जो यहाँ पे मैंने पालक की प्यूरी बना के रखी थी वो भी इसमें ऐड कर देनी है। थोड़ा पालक चिपको रह जाएगा ग्राइंडर जार से, थोड़ा सा पानी डाल के उसको भी ना ऐड कर दीजिए। गैस की फ्लेम आपने हाई कर देनी है। पालक के पेस्ट को ना अच्छी तरह से ना प्याज के साथ मिक्स कर लीजिए। तो पालक को तड़के से मिक्स करना है। इसके बाद आपने जो ना साग रखा होगा घोट के, वो साग ऐड कर देना है। तो पहले थोड़ा सा साग इसमें ऐड करते हैं, उसको अच्छी तरह से आपने ना मिक्स कर लेना है तड़के के साथ में। और एक बात, अगर आप पालक को अलग से नहीं पीसना चाहते हैं तो आप ना जब कुकर में हमने साग को पकाने के लिए डाला था उस टाइम भी डाल सकते हैं, बट पालक को लास्ट में डालेंगे, आपके साग में एक ग्रीन कलर आएगा। देखिए कितना अच्छा ग्रीन कलर आ चुका है हमारे साग में।
इसके बाद आपने इसमें जो बचा हुआ साग है वो भी इसमें ऐड कर देना है और इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। अब साग जो बनाते हैं इसमें ज़्यादा मिर्च मसालों का यूज़ नहीं किया जाता है, अदरक लहसुन हरी मिर्च का ही यूज़ किया जाता है। तो देखिए अच्छे से मैंने इसको मिक्स कर लिया है। अब इसमें नमक ऐड करेंगे। 1 चम्मच नमक मैंने पहले ऐड किया था, 1 चम्मच इसमें नमक का और ऐड कर देते हैं। अगर आपको नमक कम लगे तो और अपने हिसाब से आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। साग को आपने कम से कम ना 8 से 10 मिनट तक पकाना है और देसी घी ऐड करना आपने इसमें 3 से 4 छोटे चम्मच भर के डाल दीजिए। देसी घी से ही साग में एक अच्छा टेस्ट आता है। आप डालना चाहें इसमें ना वाइट बटर भी डाल सकते हैं, मक्खन का यूज़ कर सकते हैं इसको पकाने के लिए। और के देखिए अच्छी तरह से मैंने साग को यहाँ पे कम से कम 8 से 10 मिनट तक पका लिया है और साग में एक अच्छी थिकनेस भी आ चुकी है। अब हमारे यहाँ क्या करते हैं कि साग को घोटने तक में काफ़ी टाइम लग जाता है, तो हम इसको ना पिछले दिन ही शाम तक घोट के रख लेते हैं फ्रिज में। नेक्स्ट डे लंच में खाना हो लंच में तड़का लगा लेते हैं, मॉर्निंग में खाना हो तो मॉर्निंग में तड़का लगा के इसको गर्म कर लेते हैं। तो इस तरह से आप साग बना के देखिए, बहुत ही ज़बरदस्त बनेगा। अब makki ki roti बनाने का तरीका बताता हूँ, सबसे ईजी तरीका। 1 कप आपने पानी लेना है, इसमें ना थोड़ा सा नमक ऐड कीजिए। इस पानी को ना आपने बॉईल कर लेना है। जैसे पानी में बॉयल आ जाएगा गैस की फ्लेम आप बंद कर दीजिए और इस पानी को एक बाउल में निकाल लीजिए। और इसके बाद आपने इसमें मक्की का आटा ऐड करना है। तो 1 कप अगर आपने ना पानी लिया होगा, 2 कप आप इसमें ना भर के मक्की के आटे के ऐड कर दीजिए। पलटे की सहायता से पानी के साथ आटे को मिक्स कर लीजिए। हाथ नहीं लगाना है क्योंकि पानी गर्म रहेगा, आटा हाथ से चिपक जाएगा। तो इस तरह से पलटे से इसको अच्छी तरह से ना मिक्स कर लीजिए। जैसे आप इसको मिक्स करेंगे थोड़ा सा नॉर्मल टेम्परेचर में आ जाएगा। तो कि देखिए इसको हाथ से इस तरह से ना मसल लीजिए। अब इसको हल्का सा गुनगुनाने देते हैं। जैसे गुनगुना हो जाएगा, कम से कम 3 से 4 मिनट तक आपने इस तरह से आटे को ना मसल लेना है। जितना अच्छे से मसलेंगे उतनी ही अच्छी आपकी ना मक्की की रोटियां बन के तैयार हो जाएंगी। तो के देखिए हमारा जो डो है यहाँ पे तैयार हो चुका है। आप इसकी ना साथ साथ में रोटियां बना सकते हैं। तो यहाँ पे हम छोटे साइज़ में रोटी बना रहे हैं, तो इसके छोटे छोटे पेड़े बनाने आपने। ये देखिए इस तरह से ना एक पेड़ा बना लेना है और पेड़े को हल्का सा हाथ से इसी तरह से दबा दबा के ना थोड़ा चौड़ा कर लीजिए। और इसके बाद आपने ना एक टेबल के ऊपर या फिर चकले के ऊपर ना थोड़ा सा मक्की का आटा डालना है और पेड़े के बाहर से मक्की का आटा लगा दीजिए। देखिए इस तरह से। और इसके बाद आपने ना पेड़े को इस तरह से दबा दबा के थोड़ा सा ना बड़ा कर लेना है, ताकि जब हम इसको बेलें तो हमारी जो रोटी है साइडों से फटे ना। तो देखिए थोड़ा बड़ा कर लिया है। इसके बाद बेलन की सहायता से आपने इसको बेल लेना है। तो पतली रोटी बनानी है। पतली रोटी बनाएंगे आपकी जो रोटी है जल्दी पक भी जाएगी और अच्छी तरह से फूल भी जाएगी। अगर आपको लगता है कि साइडों में हल्की हल्की सी दरारें आ रही है, कोई भी एक सांचा लीजिए या कोई एक बॉल लीजिए, उससे इसकी जो साइड है उसको आपने ना काट लेना है। इन साइडों को फिर से उसी गूंदे हुए आटे में डाल दीजिए और देखिए कितनी ज़बरदस्त हमारी पतली सी रोटी बनके तैयार हो चुकी है। इसके बाद अपने तवे को थोड़ा सा गर्म कर लेना है और गर्म तवे के ऊपर ना रोटी डाल देनी है और रोटी को अपने ना आराम से एक साइड से पकने देना है। फिर आप इसको पलटी कर दीजिए, दूसरी साइड से पका लीजिए। और जैसे इसके ऊपर हल्का सा कलर आ जाएगा, इसको हाथ से घुमाना है आपने थोड़ा सा, ताकि रोटी जो अच्छी तरह से अंदर तक यहाँ पे पक जाए। तेज़ गैस में नहीं पकाना है, तेज़ गैस में पकाएंगे रोटी के बाहर से तो कलर आ जाएगा बट अंदर से ना कच्ची रह जाएगी। तो देखिए कलर आ चुका है। इसके बाद आपने रोटी को ना गैस के ऊपर सेक लेना है। वैसे घर में तो कोयले के ऊपर सेकते हैं, बट यहाँ पे हमारे पास कोयला नहीं है तो इसको गैस के ऊपर भी आप यहाँ पे सेक सकते हैं। देखिए कितनी ज़बरदस्त हमारी रोटी यहाँ पे फूल चुकी है। तो इसी तरह से आपने सारी की सारी मक्की की रोटियाँ बना लेनी है। जिसने कभी भी मक्की की रोटी नहीं बनाई होगी इस तरीके से बना के देखेगा, आपकी जो रोटियाँ एकदम परफेक्ट बनेंगी और इस तरह से एकदम फूली फूली भी बनेगी। अब इसके बाद आपने ना रोटियों के ऊपर हल्का सा बटर या घी लगाना है और गर्मा गर्म साग के साथ आप इनको सर्व कर दीजिए। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नए वीडियो के साथ। Thank you.